कि अलो गाइज वेलकम टू टू टेकिसमाट टू पॉइंट हो आज हम आप लोगों के लिए एच्पी की प्रीमियम सीरीज का लेप्टोप लेक्या है हूँ जो कि है एच्पी का पैविलियन 15 यह कफी ट्रेंडिंग मोडेल और अभी आई 511 जनरेशन लेटेस्ट प्रोसेसर के साथ है एच्पी के पैविलियन लेप्टोप काफी प्रोफेशनल और हाइएंड वर्क के लिए जाते हैं जो कि ओफिस वर्क लाइक ओटोकेड ट्रीडी रेंडरिंग वीडियो रेंडरिंग और आप एक प्रीमियम सेरीज का लेप्टोप पर चेज करने की सोच रहें तो यह आपके लिए काफी यूजब वीडियो रहने वाला है तो चलिए दोस्ते वीडियो स्टार्ट करते हैं कि अग्याइज गेमिंग परफोमेंस टेस्ट करने से पहले इस लेप्टोप की क्वि सब्सक्राइब 11 जनरेशन 11 35 G7 प्रोसेसर मिलता है जो 2.4 गीगाट्स की फ्रिक्वेंसी पर वर्क करता है और मेमोरी के लिए इसमें आपको मिलते है 16GB की DDR4 रैम जो डूल चैनल के साथ आती है इसमें दो स्लोट में 8 8GB की 2 रैम लगी हुई है और इसकी फ्रिक्वेंसी है 3 सब्सक्राइब 116 ग्राफिक्स मिलते हैं जो शेर्ड 8GB GPU मेमोरी के साथ आते हैं और इसके साथ है आपको मिलता है डेडिकेटेड एंवीडिया का जीफोर्स MX450 ग्राफिक्स काड जो 2GB मेमोरी के साथ आता है तो फ्रेंड्स चलिए इस लेप्टोप में गेम खेलके देखने कि इसकी गेमिंग पर्फोमेंस के सीके देखने को मिलती है क्योंकि इसमें डेडिकेटेड ग्राफिक्स दिया हुए तो गेमिंग पर्फोमेंस एवरेश से बैटरी मिलनी चीए सबसे विलेंस में खेलते हैं बलर गेम जो कि एक रेसिंग यहम है ऑड़ा पुम्स को बलर कि एकज से डिम ऊड़ल कि उत श्याएब आ कि एकिप उता का Ben हुआ हुआ है पड़िट जाय, क्पड़ जाय! झाल झाल बादो कर दो दो नजब दो भादो इस गेम को मैंने फुल फ्रेम और फुल रेजोलुशन पर प्ले गिया और मुझे फ्रेम रेट भी काफी अच्छी देखने को मिल रही है और ग्राफिक्स परफॉमेंस भी काफी सही ती इस गेम की और नेक्स्ट इसमें हम ट्राइ करते हैं स्नाइपर गोस्ट वारियर कॉंट्रेक्ट्स जो कि एक एक एफ पीपी गेम है इस लेप्टों में वुझे साउंड भी काफी शांदार सुना ही दे रहा है क्योंकि इसमें ओड्यू प्रोवाइड करा रहा है बैंक अन्वोल्फिसन ने अच्छिप्ट वग्यू जाव बड्यू अच्छिए अच्छिफ ग्रीचिए अच्छिए। ग्राइवड ग्रीचिए। एंपे रसे एक्षटाइए ओरींड़ो इंवे ग्रामितले छिनना करके हैंnocनिесाब आपा.. नच ए मेर्च तरगत कि त значит एकनफे आग सब्दूनक पुछे एको पार्ग, तक कि पर आख कि अघगा हैं, हैं.. फ्टेरा गैंता वो इंप कि सुपनी को पेवर्द सकतर। मैonnen हमे मान चारने नाज़ थेला कि से अरी को आम में. में हमिमागी मैज्ट अंपूर्ज रह電 हिनété और रही अम्हेर्व हो जाफ पर वन्हें हिंदी में कि अवर्वर्फ yönवेड रखन बतार को एग, और भी ईुट कर साज वाल भानीट झा retailer लाल वालेये स्टसे की HOW सब भीजिए टो स्रस्वा 60 में लाल प्याद पुट कर छो ट जू भल मुट टो अ ट्याद याल माल मों टूट कर दा दु рядом और मेछा हैं, श मेछ ब deficits काका बाजोचम्सी थिए रसा रуск, सबस्पाई रजांकchutzी य्या धिछिए प्रमूगंगा शोरी राजरी में currently on a सबस्रेजश कर लिए हैं आप टो सिरृब फंवे बहींOTAlमगा Š अ सुल सुल stop रॉ फे कर दो प्रेफिल यर अम्मो अप्यों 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 चाहिए अच्छ पर्फोर्मेंस काफी सई देखने को मिलिए और फाइनली इसमें खेलेंगे जीटी एफ फाइव जिसका सभी को इंतजार रहता है सबसे ज्यादा आएफ की जीटीए फैव खेल के बताईए लैप्टोप में कि आएप कि आए है कि आए कि आए कि अ कि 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 अरौस्षय परे पहेंग घर बंक्ती है कि ど Digga Ting कि मैनेlaşिक हमया! मैने! चलेills! दसके पुब मा घुब इन खुप अ来 cars के ऑे दुब इन के वाइझ. त Bailey Стber, जो घ्ट जो riches. Hindiaking बताते बाइट एंवा हा हा. की कि और tipping अ हो, वैट ओव एंब इन k02 करुब एंवार. Kill में इंदे! he is going to kill us in here leave us alone you not getting none from that extra I mean I will tie a fire her I'm setting the charges they're on a timer so brace yourselves अव्फ फुक कि लिए में? सार इर अवार शार इंड स फुका इफ दिएट जट ? अवारे ही वार्दाराँ अवारेशब कि लिए भीज़ किने हैं! अे विज़्द फिए पर अवाराँ ले को अष्टे हैं? इस बढ़ दूए इस बढ़ दूद कर दो एक बत्प opens ihtिनी झाफे बत्प कि दोगला शॉल्क उसी आपेवा फिर वोग ओ खूला तयाती одного प्रस घ्लाइट अजी टी झाल कि अजी में अवार झाल वार बींगा! प्रिव्य वार नचया है! उझा है ≡़वफ! समय बहलंके बहलंके प्रिश्वारश्व! काई है आरो खार प्रिशesz! ले एाफ़ गाफ़ बाफ़ दूल झाल से लेके लोगो होलीज़ जो कि अूल ता! ह obthoven लए अजता Remonlet! आडता हमाराब लादा! हुआं! हम हम रस खालों सहुआंग! वपलों सहुआंग! ठस्के अघ्र हम! कि अेजिए dazu कि पोतीες हो चाह्ण सुछी जाओ कि अाह्वार्या एझी नह चो उन्ट ओब कि इस फिए मेंग स्थफ़ कि अजे c你要 कि अश्ट ok बबबब में वाह現在 भी हो वाह वाह प्वाल्र थाभू त Dang इभ भी ऴॉप ईो C'mon, let's get to the chopper! We move quick, we can beat the train! We're getting there! Cops, comin' our way! Be cool, they ain't made this car yet! Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it! Shit, shit, shit! Road block! Go right! Beat the train, man! stay on the road so guys GTA 5 की performance भी काफी सही देखने को मिली कई बार फ्रेम ड्रोप हुए बट ओवर ओर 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 फ्रेमरेट काफी सही देखने को मिली 50 से 60 फ्रेम पर सेकंड एंस ओर फुल रेजयोशन पर प्ले कर रहा था मैं सव्हाइज गेंमिंग टेस्ट करने पाथ ले cannoid के मेंचमार्क स्सेट कर लेते हैं सबसे पहले करते हैं यूज जरे पैंचमार्क सॉप्टवेर से इस लेप्टॉप के सीप्यू बेंचमार्क स्कोर्स कंप्लेट हो चुके हैं तो इसमें सीप्यू पर्फोमेंस काफी सही देखने को मिलिए 59.6% और यहां पर आप देख सकते हैं कि प्रोसेसर 3D गेमिंग के लिए एवरेज सपोर्टेड सही है और बूट ड्राइव जो एसेसडी की स्पीड एव वन वन थर्टी परसेंट एक्सेप्शनल स्कोर एक जो काफी सही है क्योंकि इसमें इंटेल की एम डॉट टो एसेसडी दी गई है और 16GB की रैम दी गुई है जो की काफी सफीशेंट है ओल गेम प्ले करने के लिए और इस लैप्टॉप में लेटेस्ट विंडोस 10 का वर्जन मिलता है 20H2 और यहां पर बाकी सारे स्कोर्स स्रीड राइट स्कोर्स देख सकते हैं और इसमें जो रैम है 8GB की दो स्लोट में रैम लगी हुई है वो है माइक्रोन कंपनी की जो काफी अच्छे पर्फॉमेंस प्रोवाइड करवाती है 65 परसेंट गूड बताया गया है और इसके रीड और राइट स्पीड यहां पर देख सकते हैं इसके जीप्यू बेंचमार्क्स भी टेस्ट कर लेते हैं जो कि हम टेस्ट करेंगे गीक बेंच फाइव से कि और कुछ विवर्स कमेंच कर रहे थे कि आप गेंग लेपटोप को चार्ज पर लगा के करते हैं तो हम आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप गेमिंग करना चाओ लेपटोप में तो आप पावर पे ही करें बैटरीज की परफॉमेंस सही देखने को नहीं मिलती है गेमिंग में और क्या बात है सम्टिंग 45 सेकेंड में इसका जीप्यू बेंच मां कम्प्लीट हो चुका है त्यूंकि इसमें डेटीगेटेड एन्वीडिया का ग्राफिक्स काड दिया हुआ है और इसको मिला है गीग बेंच 5 स्कोर 27186 ओपन सेल स्कोर जीप्यू के मिलिए और इसकी सारी स्पेक्स यहां पर आप देख सकते हैं और इस जीप्यू की परफॉर्मेंस काफी शांदार देखने को मिलिए क्योंकि एन्वीडिया का एमेक्स 450 लेस्टेस्ट ग्राफिक्स कार्ड है जो लेप्टॉप में प्रोवाइड कर वाया गया है सुखाज मै इस लेप्टॉप की ओर और परफॉर्मेंस टेस्ट की इसमें गेम प्ले करके देखा और इसके बेंचमार्क स्कोर्स भी टेस्ट किये तो इसकी ओर और सबकुछ तरीके से परफॉर्मेंस काफी शांदार देखने को मिल रही है क्योंकि इसमें सारे कंपोनेंट जो है वो ल 3D rendering Autocade वर्स के लिए जिसमें आप gaming भी अच्छे से कर सको तो मैं आपको recommend लूझा करोंगा कि नॉर्मल सीरीज का laptop purchase ना करें आई-फाइम में आपको प्रीमियम सीरीज का laptop purchase करना चाहिए क्योंकि इसकी performance नॉर्मन से काफी ज्लादा बहतरीन देखने को मिल रही है audio भी इसमें bang and option में provide कर वाया जिसकी audio sound काफी शांदार देखने को मिली और display भी इसमें आपको 15.6 inch की full HD anti-glare IPS panel के साथ देखने को मिलते हैं जिससे graphics quality भी काफी शांदार देखने को मिलते हैं और इस laptop में आपको backlit performance भी काफी अच्छी देखने को मिलेगी साथ से आठ गंटे का battery backup आनी से मिल जाएगा और मैं आपको recommend करूँगा कि अगर आप gaming करते हो तो आप battery power पर gaming ना करें आप direct AC power पर gaming करेंगी से gaming performance काफी सही देखने को मिलेगी और laptop की battery life भी काफी अच्छी देखने को मिलेगी तो और ओल इस laptop की रिगाड़ी में अपना opinion दू तो i5 11 generation के साथ है मेरे को सबसे best laptop लगा जो की premium series के साथ आता है तो आई ओप इस वीडियो में मैंने आपको इस laptop की रिगाडिंग जो भी questions होंगे और queries होंगी वो clear कर दी होंगे फिर भी अगर आपको questions और query हो तो मुझे comments box में comment करके जरूर बताएं और मैं तो last में finally यही recommend करूंगा कि आप एक i5 laptop purchase करना चाहते हो तो एक premium laptop ही purchase करें आपको काफी शांदार experience देखने को मिलेगा तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही आयोप आपको वीडियो पसंद आया होगा मैं मिलता हूँ आपको next day में किसी और exciting laptop के साथ so thanks for watching have a nice day जे हिंद वंदे मात्रम